Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो देखिए, ये हमने जो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे हमने फ्रंट पार्ट बताया था, डिज़ाइन को कैसे सेट करना है फ्रंट पार्ट में और बटन पट्टी भी कैसे उसको साथ साथ हमने बनानी है। और इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि देखिए, हमने जो बैक साइड का बनाया था पार्ट, वो हमने अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग बना लिया है। अब हम Armhole ki cutting करेंगे इस वीडियो में। तो Armhole ki cutting कब करनी है ये मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जितनी हमारी लेंथ है, अगर आपको शॉर्ट cardigan बनाना है, छोटा cardigan बनाना है अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग, तो आप अपनी Armhole से अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए उतना आप मेज़रमेंट करके फिर cutting कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने 16 इंच तक मैंने बनाया हुआ है और ये एक्सल, और आप इसको मीडियम साइज में भी इतने फंदे बना सकते हैं। तो मैंने 16 इंच तक बना लिया है। अब मैं Armhole ki cutting करूँगी और Armhole ki cutting 5 3 2 1 की करूँगी, यहाँ से सीधी तरफ से, फिर यहाँ से उल्टी तरफ से। 5 3 2 1 जो Armhole ki cutting होती है वो हमारी बहुत अच्छी बैठती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको जितना, अगर इससे भी लेंथ आपको बड़ी बनानी है, आपको लॉन्ग cardigan बना रहे हैं, तो आप इसका थोड़ा सा और लेंथ बनाकर भी Armhole ki cutting कर सकते हैं। तो मैंने अपनी लेंथ 16 इंच तक रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग अपनी लेंथ चेक करके, अगर आपकी हाइट छोटी है तो आप उसके अकॉर्डिंग अपनी हाइट Armhole से इंची टेप रखकर आप जितनी लेंथ बनानी है उसके नाप लीजिए और फिर उसके अकॉर्डिंग बनाकर आप cutting करिए। तो मैंने अपनी लेंथ बना ली है, तो अब मैं cutting करने जा रही हूँ। देखिए कैसे करेंगे हम। ये देखिए, दो फंदे हैं, इसको दो का एक करेंगे। ये देखिए ऐसे बैक लूप से एक, देखिए एक फंदा हमारा घट गया। अब ये वाला फंदा इस सिलाई में हम ले लेंगे, फिर से ये दो, दो फंदे हो गए, दो का एक कर देंगे। ये देखिए दो फंदे कम हो गए, फिर से ये वाला फंदा इस फंदे में लेकर दो का एक कर देंगे, तीन फंदे कम हो गए, फिर से ये वाला सिलाई में लेकर दो का एक कर देंगे, चार फंदे कम हो गए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाला फंदा इस सिलाई में ले लेंगे और ये दो फंदों का एक कर देंगे। ये देखिए पांच फंदे हमने कम कर लिए हैं इसमें। और हमारा जैसे अब डिज़ाइन जो चल रहा था सेम हमने बना लेना है। अब देखिए तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम तीन का एक करते थे क्योंकि यहाँ पर हम जाली डालते थे, पर अब हमने यहाँ पर जाली नहीं डाली है। तो अब इस, ये जो फंदा है इसको हमने सीधा बना लेना है, ठीक है। और यहाँ पर दो का एक कर देंगे क्योंकि हमने यहाँ पे जाली डालनी है। तो धागे को आगे करेंगे और दो का एक कर देंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है। और धागे को पीछे करके देखिए, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने सीधे बना लिए। अब जैसे हमारा डिज़ाइन चल रहा है सेम हमने वैसे ही बना लेना है। ये देखिए, सिर्फ यहाँ पर ध्यान देने वाली बात थी कि जैसे हम यहाँ पे तीन का एक कर रहे थे तो हमने दो का एक करना है क्योंकि हमने यहाँ पर जाली डाली है। इधर जाली डालते तब तीन का एक होता, पर हमारे यहाँ पे फंदे घट गए हैं तो हमने ऐसे करना पड़ेगा, वरना हमारे फंदे ज़्यादा हो जाएंगे अगर हम तीन का एक कर देंगे। तीन का एक कर देंगे तो यहाँ से भी फंदे ज़्यादा घट जाएंगे। तो अब जैसे हम डिज़ाइन बना रहे थे सेम हमने वैसे ही बना लेना है। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं। उल्टी रो में मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वाली रो हमने कंप्लीट कर ली है सीधी रो। अब ये हमारी उल्टी रो। अब यहाँ से भी हमने पांच फंदे घटाने हैं। तो देखिए कैसे घटाएंगे। ये दो फंदे हमने ले लिए, दो का एक कर देंगे, ये देखिए। और फिर से ये वाला फंदा इस सिलाई में लेकर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा दो का एक कर देंगे। दो फंदे घट गए। फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेकर दो का एक कर देंगे। तीन फंदे कम हो गए। फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेकर ये देखिए चार फंदे घट गए। फिर से ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेकर दो का एक कर देंगे। पांच फंदे हमने यहाँ पे कम कर लिए, ठीक है। अब जैसा जो बन रहा था सेम वैसे ही हमने बना लेना, पूरी रो उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो इसको ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए ये उल्टी रो हम बना रहे हैं और इसमें ये जो लास्ट वाला फंदा है इसको हम बिना बुने ही ऐसे ही सिलाई में ले लेंगे, ताकि जो ये हमारी चेन है ना एकदम स्मूथ बने। अगर हम इसको बुन लेंगे तो फिर जैसे कटाव कटाव सा आ जाएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए स्मूथ चेन बनाने के लिए हमने इसको बिना बुने ऐसे।
तो देखिए ये और ये वाला फंदा हम ऐसे ले लेंगे इस सिलाई में, और जो ये बिना बुना फंदा है ना, ये इस वाले फंदे से स्किप कर देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ चेन बन गई है। अब देखिए ये वाला फंदा इस सिलाई पर लेकर देखिए एक फंदा हमारा कम हो गया है, अब हमें दूसरा फंदा कम करना है। ये देखिए दो फंदे कम हो गए, फिर से ये वाला फंदा इस सिलाई में लेकर ये हमारा तीन फंदे हमने कम कर लिए। अब जैसा हमारा डिज़ाइन चल रहा है सेम हमने वैसे ही बना लेना है। अब ये देखिए यहाँ से उल्टा बनाना है ना, तो हमने उल्टा बना लिया इसको। ये देखिए अब हम देखिए यहाँ पर जाली नहीं डालेंगे क्योंकि ये वैसे ही कम हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर तीन का एक करते थे यहाँ पर, वो हमने कम नहीं किया है, तो हम जाली नहीं डालेंगे क्योंकि ये अभी हमने कम करना है, यहाँ से कटिंग करनी है। तो हम ऐसे ही इसको सिंपल सीधा बना लेंगे। और अब यहाँ से हमने जैसा हमारा डिज़ाइन चल रहा है सेम हमने यहाँ जाली डालकर चार फंदे उल्टे बना लेने हैं। फिर से तीन का एक करना है, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, और फिर से जाली डालते हुए दो फंदे सीधे। तो ऐसे ही इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए ये सीधी रो में भी हमने ये फंदा बिना बुने ले लिया है। अब इस दो फंदे को हम ऐसे उतारेंगे। ये देखिए बिना बुने फंदा है ये हमारा, और ये वाला फंदा इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। ये देखिए एक फंदा हमारा कम हो गया, फिर ये दो फंदे का एक कर देंगे, दो फंदे कम हो गए, फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा ले लेंगे और इसको दो का एक कर देंगे। तीन फंदे हमने कम कर लिए और बाकी हमने डिजाइन जैसा हमारा उल्टा उल्टा बना रहे थे सेम वैसे ही हमने बना के कंप्लीट कर लेना है इस रो को। उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब ये बिना बुना फंदा और एक बुना वाला फंदा लेकर और ये वाला इसके ऊपर से स्किप कर देंगे। एक फंदा हमारा कम हो गया। अब हमने यहाँ पर सिर्फ दो फंदे का कम करने हैं। ये देखिए दो फंदे कम कर लिए, पाँच तीन दो हमने कम कर लिए हैं। अब हमें सिर्फ एक फंदा और कम करना है, बाकी हमारी कटिंग पूरी हो जाएगी। तो बाकी हमारा सेम डिज़ाइन यहाँ से चलता जाएगा। तो चलिए बना लेते हैं इसको।
देखिए उल्टी साइड है और ये दो फंदे ऐसे उतार के ये वाला फंदा इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे और फिर दो का एक कर देंगे। यहाँ पे भी हमने दो फंदे कम कर लिए हैं और बाकी सेम ये वाली रो हमने कंप्लीट करके लेनी है उल्टी उल्टी बनाकर। अब हमारा सिर्फ एक एक फंदा हमने उल्टी और सीधी तरफ से कम करना है, बाकी हमारी कटिंग पूरी हो जाएगी पाँच तीन दो एक की। चलिए इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बिना बुना फंदा हमने ऐसे उतार लेना है और एक ये वाला फंदा उतार के इस सिलाई पे और ये सिर्फ ऐसे ही कम कर लेना है एक फंदा। ये देखिए हमारी पूरी कटिंग हो गई है पूरी पाँच तीन दो और ये एक फंदे की। और सेम हमारा ये पूरा डिज़ाइन हमने ऐसे ही बनाकर अब पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। देखिए यहाँ पर जाली नहीं पड़ेगी, इसको हमने सीधा सीधा ही बनाना है क्योंकि यहाँ पर पहले हम तीन का एक करते थे तब हम यहाँ जाली डालते थे, पर हम अब हम जाली नहीं डाल रहे हैं तो हमें भी तीन यहाँ पर तीन का एक नहीं कर रहे हैं तो जाली भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए बाकी का डिज़ाइन यहाँ पर हम जैसा बना रहे थे हम वैसा ही बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। और मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको ये बताया है कि कैसे हम Armhole ki cutting करते हैं। इसे बिगनर्स भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, डिज़ाइन भी बहुत आसान है और Armhole ki cutting भी बहुत आसानी से बताई हुई है कि कैसे आप बहुत ही अच्छे तरीके से कटिंग कर सकते हैं। देखिए कितनी स्मूथ हमारी कटिंग बनकर तैयार हुई है। अगर आप एक फंदा जैसे हम लास्ट वाला फंदा बुन लेते हैं तो फिर बहुत ही गंदा लगता है कटिंग भी, और अगर आप एक फंदा छोड़कर ऐसे आगे से ही कटिंग कर देंगे तो बहुत सुंदर लगेगा और बिल्कुल चेन की तरह हमारी कटिंग लगेगी, एकदम प्रोफेशनल लुक लगेगा बिल्कुल। तो चलिए इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं इस रो को। ये देखिए ये हमारी उल्टी साइड है, यहाँ से भी हमने एक फंदा कम करना है। ये देखिए ये वाला फंदा इसके ऊपर से स्किप कर देंगे, हमारा फंदा कम हो जाएगा एक फंदा। और हमारी अब Armhole ki cutting भी पूरी हो गई है। बाकी अब हमने नहीं घटाना है और जैसा हमारा डिज़ाइन सेम बन रहा है सेम हमें अभी चार साढ़े चार इंच तक हमने बनाना है, तब हमारी लेंथ कंप्लीट हो जाएगी जितना हमें चाहिए। हमारी कटिंग पूरी हो गई है। अब हमें सेम जैसा हमारा बन रहा है डिज़ाइन सेम वैसे ही बनाते जाना है। चार साढ़े चार इंच आप और बना लीजिए।
फिर आपका ये बैक साइड का पार्ट पूरा हो जाएगा। और अगर आपकी लेंथ कम है तो आप उसके अकॉर्डिंग इंची टेप से नाप कर आप उतने ही लेंथ बना सकती हैं। तो चलिए इस रो को भी कंप्लीट कर लेते हैं उल्टा उल्टा बनाकर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी कटिंग पूरी हो गई है। अब हमें और फंदे नहीं घटाने हैं और जितनी हमको देखिए चार, साढ़े चार इंच तक आप और ऐसे ही डिज़ाइन के साथ बनाते जाइए और आपका ये बैक साइड। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी कटिंग पूरी हो गई है Armhole की दोनों साइड से और अब हमको चार, साढ़े चार इंच तक और बनाना है, फिर हमारा बैक साइड का पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.